आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Sanskrit Bharti Bhaag 4 का तेरहवां पाठ, श्री राम चरितम। इस पाठ में हम लोग श्री राम के पूरे चरित्र के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना विषय। वीडियो शुरू करने से पहले विद्यार्थियों से मेरा अनुरोध है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। संस्कृत भाषा को आसान बनाने के उद्देश्य से मैंने इस चैनल पर वीडियो अपलोड करना शुरू किया है, तो उन तमाम विद्यार्थियों को ये वीडियो शेयर करिएगा जो संस्कृत सीखना चाहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आदिकवि महर्षि वाल्मीकि Ramaynam रचितवान्। आदिकवि महर्षि वाल्मीकि ने रामायण की रचना की। अतः इदम आदिकाव्यम कथ्यते, इसलिए यह आदिकाव्य कहलाता है। अत्र भगवतः श्रीरामस्य अखिलं चरित्रं वर्णितमस्ति। यहाँ भगवान श्री राम का पूरा चरित्र वर्णित है। पुरा अयोध्यायां दशरथः राजा आसीत्। प्राचीन अयोध्या में दशरथ राजा थे। तस्य तिस्रः पत्न्यः आसन्। उनकी तीन पत्नियां थीं, कौशल्या, कैकेयी, सुमित्रा च। कौशल्या, कैकेयी और सुमित्रा। ताभ्यश्च चत्वारः पुत्राः अभवन्। उनके चार पुत्र हुए। कौशल्यायाः श्रीरामः, कैकेय्याः भरतः, सुमित्रायाः लक्ष्मणः, शत्रुघ्नश्च। कौशल्या से कौशल्या के श्री राम, कैकेयी के भरत, सुमित्रा के लक्ष्मण और शत्रुघ्न। बाल्ये एते सर्वे वेदादि सकला विद्या अधीतवन्तः। बचपन में ही इन सबों ने वेद आदि सारी विद्याओं को ग्रहण किया या अध्ययन किया। श्री रामः लक्ष्मणश्च महर्षि विश्वामित्रस्य आश्रमम् अगच्छताम्। श्री राम और लक्ष्मण महर्षि विश्वामित्र के आश्रम गए। तो कुमारो विश्वामित्रात् धनुर्विद्याम अशिक्षताम। उन दोनों राजकुमारों ने विश्वामित्र से धनुष की विद्या सीखी। तत्रानेकान् राक्षस राक्षसानपि तो अहताम। वहाँ उन्होंने अनेकों राक्षसों को वहाँ उन दोनों ने अनेकों राक्षसों को भी मारा। ततः विश्वामित्रेण सह राम लक्ष्मणौ मिथिलाम अगच्छताम। उसके बाद विश्वामित्र के साथ राम और लक्ष्मण मिथिला आए। तत्र स्वयंवरे श्री राम शिवधनु भङ्क्त्वा राज्ञः जनकस्य सुतां सीतां व्यवहत। वहाँ स्वयंवर में श्री राम ने शिव के धनुष को तोड़कर राजा जनक की बेटी सीता का से विवाह किया। अयोध्यायां दशरथः श्रीरामस्य यु युवराजरूपेण अभिषेकम् ऐच्छत्। अयोध्या में श्री दशरथ, राजा दशरथ श्री राम का युवराज के रूप में अभिषेक करना चाहते थे। तदानीम एव कैकेयी श्रीरामस्य चतुर्दश वर्षाणि वनवासाय भरतस्य च यौवराज्याय दशरथं प्रार्थयत्। तदानीम उसी समय कैकेयी ने श्री राम के चौदह वर्ष के वनवास के लिए और भरत के युवराज के लिए राजा से प्रार्थना की, दशरथ से प्रार्थना की। पूर्वं दशरथ तस्य वचन द्वयं दत्तवान। पहले ही राजा दशरथ ने उनको दो वचन दिए थे। अतः पितु वचनं पालयितुं श्री राम वनम अगच्छत्। इसलिए पिता का के वचन का पालन करने के लिए श्री राम वन गए। सीता लक्ष्मणश्च श्री रामम अन्वगच्छताम। सीता और लक्ष्मण भी श्री राम के साथ वन गए। रामात् वियोगेन दशरथः प्राणान अत्यजत। राम के वियोग में दशरथ ने प्राण त्याग दिए। तस्मिन् काले भरतः स्वमातामहस्य गृहे आसीत्। उस समय भरत अपने नाना के घर में थे। मातामह गृहात् प्रत्यागतः भरतः श्रीरामस्य वनगमनेन अतीव क्षुब्धः जाता। माता मह यानी नाना के घर से लौटकर भरत श्री राम के वनगमन से अत्यंत ही दुखित हुए। वनवासात् तं प्रत्यावर्तयितुं सह चित्रकूट वने रामेण सह अमिलत्। वनवास से उनको वापस लौटाने के लिए वह चित्रकूट में राम से मिले, परंतु श्री राम पितु सत्यमेव पालयित्वा वनात् न प्रत्यागच्छत्। परंतु श्री राम पिता के सत्य के का पालन कर वन से न लौटे। श्री राम भरताय स्वस्य पादुके अयच्छत्। श्री राम ने भरत को अपनी खड़ाऊं दी। भरत तत् पादुकाद्वयं सिंहासने संस्थाप्य श्रीरामस्य सेवक इव राज्यं स्यात्। भरत ने उस खड़ाऊं को सिंहासन पर स्थापित कर राम के सेवक की तरह राज्य का शासन किया। सीता लक्ष्मणाभ्याम सह श्री राम बहुषु वनेषु भ्रमयित्वा पंचवटी वने निवसत्। सीता और लक्ष्मण के साथ श्री राम बहुत से वनों में घूमकर पंचवटी में निवास किया। परंतु एकदा लंकायाः राजा रावणः तस्मात् वनात् छलेन सीताम् अहरत्। लेकिन एक बार लंका का राजा रावण उसे वन से छल के द्वारा सीता का हरण किया। ताम बिना श्री राम व्याकुलो अभवत्। उनके बिना अर्थात सीता के बिना राम व्याकुल हुए। सह किष्किंधाया वानराजेन सुग्रीवेण सह मित्रताम अकरोत्। उन्होंने किष्किंधा के वानर राज सुग्रीव के साथ मित्रता की। तस्य मंत्री महावीरो हनुमान लंका गत्वा सीतायाः अन्वेषणम् अकरोत्। उसका मंत्री महावीर हनुमान लंका जाकर के सीता की खोज की। श्री राम लक्ष्मणेन वानर सेनया च सह समुद्रे सेतुबंधनं कृत्वा लंकाम अगच्छत्। श्री राम लक्ष्मण से वान और वानर सेना के साथ, श्री राम लक्ष्मण और वानर सेना के साथ समुद्र में पुल बनाकर लंका गए। तत्र सह कुंभकर्ण मेघनादादिभिः सकलैः बान्धवैः सह दुष्ट रावणम् अहनन् सीता च समुद्धरत्। वहाँ उन्होंने कुंभकर्ण, मेघनाथ आदि सभी बांधवों यानी राक्षस परिवार के जो सदस्य थे के साथ दुष्ट रावण को मारा और सीता का उद्धार किया। ततः सीता लक्ष्मणाभ्याम सह पुष्पक विमानेन अयोध्यां प्रत्यागच्छत्। उसके बाद सीता और लक्ष्मण के साथ पुष्पक विमान से अयोध्या लौटे। अयोध्यायां श्री रामस्य राज्याभिषेकः अभवत्। अयोध्या में श्री राम का राज्याभिषेक हुआ। रामः अतीव प्रजानुरंजकः आसीत्। राम अत्यंत ही प्रजा के प्रिय थे। तस्य राज्ये भयम् अपराधम अकालमरणं रोगः अनाचारः इत्यादि अनुचितं किमपि नासीत्। उनके राज्य में डर, अपराध, अकाल मृत्यु, बीमारी, अनाचार इत्यादि कुछ भी अनुचित नहीं था। सर्वा प्रजा सुखेन सदाचरेण च वसति स्म। सारी प्रजा सुख से और उत्तम आचरण से निवास करती थी। अतः अद्यपि राम राज्यमेव शासनस्य आदर्श मन्यते। इसलिए आज भी राम राज शासन ही आदर्श माना जाता है। जना इदानीं Ramaynam परम श्रद्धा पठन्ति। लोग इस रामायण को भी पूरी श्रद्धा से पढ़ते हैं। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस पाठ का हिंदी अनुवाद किया। छात्रों से मेरा अनुरोध है कि भाषा को आसान बनाने के लिए आप लोग इस पाठ के कठिन शब्दार्थों को अवश्य याद करेंगे, जिससे धीरे धीरे आपके लिए भाषा आसान हो जाएगी। अब हम चलते हैं इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं। तो सबसे पहला हमारा प्रश्न है, आदि कवि कह सः किम रचितवान। आदि कवि कह तो आदि कवि वाल्मीकि अस्ति। सः किम रचितवान तो सः Ramaynam रचितवान्। कैकयाः पुत्रः कः तो कैकयाः पुत्रः भरतः आसीत्। केन सह, यहाँ पे आसीत् शब्द का प्रयोग करिएगा। कैकयाः पुत्रः भरतः आसीत्। केन सह श्रीरामः मैत्रीम् अकरोत्? सुग्रीवेन सह श्रीरामः मैत्रीम् अकरोत्। कः रावणम् अहनः? रामः रावणम् अहनः। केन विमानेन श्रीरामः अयोध्यां प्रत्यागच्छत्? तो पुष्पक विमानेन श्रीरामः अयोध्यां प्रत्यागच्छत्। महान च असौ राजा ऋषि, महान च असौ ऋषि महर्षि। रामश्च लक्ष्मणश्च राम लक्ष्मणौ। यहाँ पे समस्त पद बनाना है। न उचितम अनुचितम। सेतूनां बंधनम सेतुबंधनम। रामः एव अयनं यस्मिन् तत् काव्यं Ramaynam.
तो इस तरह से हम इसका समस्त पद बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में है, तल और त्व प्रत्यय जोड़ करके प्रथमा विभक्ति के एक वचन का रूप लिखना है। जैसे मित्र में अगर हम त्व प्रत्यय जोड़ेंगे तो मित्र त्वम होगा और तल प्रत्यय जोड़ेंगे तो मित्रता होगा। उसी प्रकार से उच्च में जोड़ेंगे तो उच्च त्वम और उच्चता, इसमें त्व प्रत्यय जोड़ा हमने, इसमें तल प्रत्यय जोड़ा। अब उसके बाद देखेंगे स्थूल में स्थूल त्वम और स्थूलता, दुर्बल त्वम त्वम और दुर्बलता। उसी प्रकार से स्थिर त्वम और स्थिरता, लघु त्वम और लघुता। इस तरह से त्वम और तल प्रत्यय जोड़ करके शब्द बनेंगे। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पुत्र लक्ष्मण आसीत, किसके पुत्र लक्ष्मण थे? तो सुमित्राय। श्री राम पादुके अयच्छत, श्री राम ने खड़ाऊ दी, किसको दी? तो भरताय। रा, रावण डैश सीताम अहरत, रावण ने किस तरह से सीता को हरा? तो छलेन। सीता लक्ष्मणाभ्याम सह श्री रामः पंचवट्याम निवसत, श्री राम बिना दशरथः प्राणम निर्गताः। क्वेश्चन नंबर फाइव में राजन का राज्ञ होगा षष्ठी विभक्ति में एक वचन में, और वानरः का बहुवचन में वानरः होगा, वानरः। उसी प्रकार से पादुका का द्वितीय विभक्ति में होगा पादुकाम, द्विवचन में पादुके, पादुके। और अयोध्या का सप्तमी विभक्ति एक वचन में होगा अयोध्यायाम, और लक्ष्मण, राम लक्ष्मण का द्विवचन में होगा राम लक्ष्मणौ, और तत् का चतुर्थी एक वचन पुल्लिंग में होगा तस्मै।
अब क्वेश्चन नंबर फाइव में अश धातु का लंग लकार में रूप चलता है। आसीत, आस्ताम, आसन। आणीय धातु का लंग लकार, लिट लकार में चलता है। आनिष्यति, आनिष्यतः। सॉरी, उत्तम पुरुष में आनिष्यामी होगा, आनिष्यामी, आनिष्यावह और आनिष्यामः। उसी तरह से प्रति आगम का लट लकार मध्यम पुरुष में होगा तो यहाँ पे होगा प्रत्यागच्छसि, प्रत्यागच्छिथः और प्रत्यागच्छथ। उसी तरह से विधिलिंग प्रथम पुरुष में होगा न्यवसेत, न्यवसीताम, न्यवसेयुः, युः होगा। और पठ का लोट लकार मध्यम पुरुष में होगा पठः, पठितम और पठत। इस तरह से इसका रूप चलेगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में हम लोगों को संस्कृत में अनुवाद करना है। तो अयोध्या के राजा कौन थे? अयोध्या राजा या राज्ञः कह आसीत। राम के साथ सुग्रीव ने मित्रता की। रामेण सह सुग्रीव सुग्रीव मित्रताम अकरोत्। भरत सिंहासन नहीं चाहते थे। भरत सिंहासनम न ऐच्छत। यहाँ पे न जोड़ ऐच्छत। अच्छा, सभी राक्षस दुष्ट नहीं थे। सर्वा राक्षसा दुष्टा न आसन। राम के राज्य में सभी सुख से रहते थे। रामस्य राज्ये सर्वा सुखेन अवसन। इस कहानी में नवीनता नहीं है। एतस्यां कथां नवीनता नास्ति। शिक्षकों की गुरुता का आदर करो। शिक्षकाणां गुरुतायः या गुरुतस्व, दूसरे दोनों हो जाएगा गुरुतायः या गुरुत्वस्य। यहाँ पे अगर तल प्रत्यय जोड़ा गया है तो स्त्रीलिंग संज्ञा शब्द की तरह, और यहाँ पे त्व प्रत्यय जोड़ा गया है तो नपुंसक लिंग संज्ञा शब्द की तरह हुआ। दोनों में से किसी एक शब्द का आप प्रयोग कर सकते हैं। आदरम अकरोत। लतिका शास्त्रीय नृत्यम अधिवती। तो इस तरह से हम लोगों ने इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को देखा। अगर मेरा प्रयास आप सभी विद्यार्थियों के लिए फ़ायदेमंद हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना विचार कमेंट के द्वारा अवश्य बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।